हेलो हेलो दोस्तों, welcome back my channel. तो देखिए आज अरेका पाम पे ये वीडियो है मेरा और इसको कैसे रिपोर्ट करें, कैसे रूट प्रूनिंग करें, पूरी जानकारी इसकी दूँगी मैं। अगर आप बिगिनर हो उसके लिए भी बताऊँगी और आप ट्रेनर हो तो आप तो कर ही सकते हो जो आप गार्डनिंग करते हो। तो देखते रहिए वीडियो में क्या क्या सावधानियाँ हमें बरतनी है अपने प्लांट के साथ और किस तरीके से हम इसको मल्टीप्लाई भी कर कर सकते हैं, एक से अनेक भी बना सकते हैं। और ये मेरे प्लांट तीन से चार साल पुराने हैं और आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ये रूट बाउंड हो रहे हैं और इनको मैंने निकाल लिया है गमले से बाहर। तो देखिए बहुत ही आसानी से निकल आए हैं। रूट बाउंड हुए प्लांट की यही पहचान होती है, बहुत ही आसानी से वो निकल आता है गमले से। तो देखिए इसका जो होल कवर करने के लिए मैंने कपड़ा रखा था वो काफ़ी अंदर चला गया है और दो से तीन इंच के करीब, ढाई इंच के करीब इसमें ये रूट एक्स्ट्रा हो गई हैं और इसकी रूट काफ़ी मोटी मोटी हैं। देख लीजिए दोनों में, एक में थोड़ा कम है, एक में थोड़ा ज़्यादा है। तो इनको मैं कैसे हटाऊंगी? अगर आपका प्लांट छोटा है, आप बिगिनर हो तो थोड़ा सा रूट देख लीजिए कि थोड़ा कम काटना। मैं इतना काट रही हूँ कि जितना ये जो मोटी मोटी रूट हैं इसकी वही काटूंगी, जो पतली पतली हैं वो नहीं काटूंगी और वहाँ तक काटूंगी जहाँ तक मेरा कपड़ा लगा है। देखिए कितना ज़्यादा ये एक्स्ट्रा ग्रो हो गई थी और पूरा रूट बाउंड हो रहा था। तीन से चार साल पुराना ये मेरा प्लांट है। तो जब से मैंने लगाया है तो तब से मैंने इसको वो नहीं किया है, रिपोर्ट नहीं किया है। और अब टाइम भी बहुत अच्छा चल रहा है, बारिश चल रही है इस टाइम पे। हमारे यहाँ तो कंटिन्यू बारिश हो रही है तीन चार दिन से। तो मैं ऐसे ही काम अपने निपटा रही हूँ जो बारिश में। और इसको दो टाइम पे रिपोर्ट कर सकते हो, इस बात का भी ख़ास ध्यान रखना है कि एक तो स्प्रिंग सीज़न में जो जब बसंत के दिन होते हैं उस टाइम पे इसको रिपोर्ट कर सकते हो, रूट प्रूनिंग कर सकते हो, सॉफ्ट या हार्ड, और इस टाइम पे भी कर सकते हो मानसून में। तो ये दो टाइम इसके लिए परफेक्ट है ये सब काम करने के लिए। तो देखिए ये कितनी सारी रूट्स हैं और इसमें मिट्टी भी नहीं है, जैसे चिड़िया का घोंसला होता है उस टाइप की ये रूट इसमें जकड़ी हुई हैं एक दूसरे को। तो देखिए अभी और भी मेरे को काटना है, तो ये मैं मोटी मोटी रूट्स हटाऊंगी, जो पतली पतली हैं ऊपर की साइड में वो नहीं हटाऊंगी। और जितना हो सकेगा मैं ये मोटी मोटी हैं इन्हीं को हटाने की कोशिश करूंगी, क्योंकि जो पतली रूट होती है वो एक्टिव रूट होती है हमारी। अगर हम उनको ज़्यादा छेड़छाड़ करेंगे तो हमारा प्लांट ख़राब हो सकता है। और जितना मैं इतना छोड़ूंगी जितना नर्सरी से आता है, ज़्यादा अंदर तक इसके रूट बॉल को डिस्टर्ब नहीं करना है, रूट को बंधे रहने देना है। जो रूट बाउंड हो रही हैं, बस वही काटूँगी। आप भी देख लीजिएगा। और देखिए काफ़ी सारी, काफ़ी हद तक मैंने इसमें रूट्स निकाली और देखिए अब जाके मेरा कपड़ा निकल के आया है, जो कि मैंने अपने पॉट में नीचे होल कवर करने के लिए रखा था। तो इसको, ये मेरा चाकू बहुत ही धारदार है, आप भी ऐसा ही सीज़र या जो भी कट करो। और देखिए ये काफ़ी वो है। और इसके लिए मैंने जब वहाँ से लाई थी नर्सरी से तो तभी मैंने इसमें रेतीली मिट्टी में किया था। मैं मिट्टी चेक करके लाई थी, क्योंकि मेरे यहाँ पे जो रेड मिट्टी मैं लेके आती हूँ, वो वो शायद सारे पौधे मेरे धीरे धीरे ख़राब हो गए हैं। तो अब मैं प्लांट ना ख़रीदना मंजूर है, लेकिन अब मैं रेड मिट्टी वाला प्लांट कम लेती हूँ तो वैसे ही सादा मिट्टी वाला ही लेती हूँ। देखिए, बहुत अच्छे से मैंने काफ़ी हद तक इसकी रूट साफ़ कर लिए हैं और जितनी पतली हैं उन्हें नहीं हटाना है। और ये एकदम काफ़ी ऊँचा उठ गया था इस रूट रूट की वजह से तो मैं गमले में ना तो गुड़ाई कर पाती थी, ना कोई फर्टिलाइज़र ऐड कर पाती थी और पानी भी बहुत ही मुश्किल से दो तीन बार मैं धीरे धीरे करके लगाती थी। तो काफ़ी दिनों से मुझे इंतज़ार था कि कब मानसून आए और मैं ये इसका काम करूँ, क्योंकि गर्मियों में बहुत जल्दी जल्दी पानी सूखता था और ये काफ़ी ऊपर तक, हद तक आप देख सकते हो, रूट भी इसकी ऊपर से भी दिख रही है। तो अब बस अब मैं इतना ही करूँगी इसको, तो दूसरे वाले को भी कर लेती हूँ, तब मैं आपको फिर दिखाती हूँ। तो देखिए दोनों मैंने कर लिए हैं, दोनों की मैंने ज़्यादा उतना ही छोड़ा जितना मैं नर्सरी से लाई थी। और ये वही मिट्टी है जो इनमें से निकली है। तो इसमें मैं ये वर्मी कंपोस्ट और ये फंगिसाइड डालूँगी साफ़ का, क्योंकि इस टाइम पे फंगिसाइड ज़रूरी है, क्योंकि मैंने रूट प्रून की है तो उस फंगस से बचाने के लिए। और मिट्टी मेरी बहुत अच्छी है, उसी मिट्टी में मैंने दो तीन मुट्ठी के करीब मैंने वर्मी कंपोस्ट डाला है। अगर आप अभी तक, अगर आप रूट प्रूनिंग नहीं कर रहे हो तो आप ऐसे ही फर्टिलाइज़र डाल सकते हो, वर्मी कंपोस्ट वगैरह, गोबर खाद जो भी आपके पास हो, तो इस नाइट्रोजन वाला ही इसको खाद डालना है, क्योंकि ये पत्तियाँ ही होती हैं। और ये मेरे देखिए मैंने दोनों प्लांट को कर दिया है। और जो ये जो सूखी पत्तियाँ हैं इनको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। और इनको क्लीन करने का बहुत अच्छा तरीका मैं आपको बताऊंगी। ये जो जो नीचे तक ये जो सूखी पत्ती होती है इसको हमें नीचे तक तोड़ना है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि चिपचिपा सा कीड़े लग जाते हैं चिपचिपे से, उसमें कुछ मिलीबग भी होते हैं, कुछ और भी कीड़े होते हैं। तो मैंने इससे पहले मेरे प्लांट था जो कि इसी वजह से वो ख़राब हो गया था, जो ये पत्ती मैं हटा रही हूँ। और ये जो मैंने रूट्स ऊपर छोड़ी हैं, पहले उसमें पत्ती भी ऊपर तक काफ़ी सूखी थी और ये रूट्स भी काफ़ी दब रही थी मिट्टी में। हमें जितना मैंने ये ऊपर रूट्स छोड़ी हैं, उतनी ही हमें रूट्स इसकी छोड़नी चाहिए। पूरी रूट्स हमें कवर नहीं करनी चाहिए मिट्टी में, क्योंकि मिट्टी में सट के फिर वो हो जाती हैं, फंगस लग जाता है। और इन सूखी पत्तियों को हमें ऊपर तक, नीचे तक जड़ से साफ़ कर देनी चाहिए, उसमें फंगस लग जाता है। और इस टाइम पे इसको मल्टीप्लाई भी कर सकते हो। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि कैसे हम एक, इसको एक से अनेक बना सकते हैं। ये जो इसमें से जो छोटे छोटे स्प्राउट निकल रहे हैं, इन्हें आप धीरे से भी कर सकते हो, रिपोर्ट कर सकते हो। थोड़ी बहुत रूट्स होनी चाहिए तो इस टाइम पे अच्छे से जम जाएगा। आप इससे कई सारे प्लांट भी बना सकते हो। तो अब मैंने रख दिया है फिर से वापस से बालकनी में, क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं थी रिपोर्ट करने के लिए। तो अभी बारिश होगी तो पाँच मिनट वेट करूँगी बारिश का। अगर बारिश होती है तो ठीक है, अभी वैसे बूंदें थोड़ी थोड़ी पड़ रही हैं तो नहीं होगी तो फिर मैं पानी डाल दूँगी। देखिए काफ़ी सारी ये ब्रांच है, इनको आप डिवाइड कर सकते हो। तो मिलती हूँ किसी नए वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय करने से पहले प्लीज़ लाइक भी कर दिया कीजिए, आप लोग लाइक नहीं करते हो। तो bye bye, take care, happy gardening.